उशा जैनौमी वंडर स्टिच खरीदने के लिए धन्यवाद। हमें उमीद है कि आप इस प्रोड़क्ट को खरीद कर खुश हुए होंगे। और इससे आपको कई सालों का संतोश प्राप्त होगा। आपकी नई उशा जैनौमी वंडर स्टिच उप्योग सुलब है। इस मशीन के द्वारा आप व्यवसाई गुणमत्ता की फांश नेबल रचनाई बना सकते हैं, जो आपके विक्तित्व और पसंद को प्रतिबिम्बित करता है। उशा वंडर स्टिच एक बहुत ही शांदार तरीके से डिजाइन किया गया है, जो बेहत हलका है, ये एक आटोमेटिक जिगजग से लाइं मशीन है और इसमें एक क्यारिंग हैंडल भी दिया गया है। इस कामपक्ट बॉड़ी में एडवांस्ट फीचर्स हैं, जिसे बिल्ट इन मोटर, एक कलर कोड़िट फंक्शनल फेस प्लेट, पाटर्न बनाने के लिए दो डाइल्स, स्टिच लेंज सेलेक्शन और बहुत कुछ दिया गया है। इसमें बिल्ट इन नीडल थ्रेडर, बिल्ट इन थ्रेड कटर और ट्रिबल स्टेंथ स्टिच फंक्शन भी है। बंडर स्टिच में फ्री आम होता है, जो की चौतर पा बुनाई में मदद करता है। बिल्ट इन में लाइट के साथ ओन आफ बटल भी है, एक सिंगल टच रिवर्स स्टेच बटन और एक स्नाप उन प्रेसर फुट भी है। उशा वंडर स्टेच एक बहतरीन सिलाई उपकरण है, जिससे आप मन चाहे सिलाई पाटरंस बना सकते हैं। इसके साथ कुछ उपयोगी और प्रभावी एकसेसरीज जैसे तिकट फुट, जिपर फुट, स्लाइडिंग बटन होल फुट और एक ब्लाइंड हम फुट भी उपलब है। इसके साथ कुछ अन्य एकसेसरीज जैसे बॉबिन्स, सुईयों का एक सेट और एक सीम रिपर भी मिलता है। जोकि उशा बंडर स्टिच को एक प्रभल और संपूर्ण पाकेज बनाता है। मशीन को पावर सप्लाइ से कनेक्ट करने से पहले सुनिश्चित कर लें कि मशीन पर लगा पावर स्टिच बंद हो। अब मशीन प्लग को मशीन सॉकिट में लगाएं और पावर सप्लाइ प्लग को आउटलेट में लगाएं। मशीन और सिरिंग लाइट को जलाने के लिए पावर को आउन कर दें। फुट कंट्रोल की वज़ा से सिलाई की गती अलग-अलग हो सकती है। आप जितना जोर से कंट्रोल पर प्रेस करेंगे, मशीन उतनी ही तेजी से चलेगी। दे एक्स्टेंशन टेबल जो की सिलाई की सर्फिस को फ्री आम सिलाई करने के लिए हटाया भी जा सकता है। प्रेसर फुट लिफ्टर को उठा कर प्रेसर फुट को ऊपर या नीचे कर सकते हैं। प्रेसर फुट को हटाने के लिए हैंड वील को अपनी तरफ घुमाएं और सुई को उसकी उच्चेतम स्थिती तक ले जाएं। प्रेसर फुट को उठाएं, फुट होल्डर के पीछे दिये गर लीवर को दबाएं और प्रेसर फुट निकलाएगा। प्रेसर फुट को जोडने के लिए पिन की पुट पर इस तरह रखें। जिससे की पिन फुट होल्डर के ग्रूव के बिलकुल नीचे हो। फुट होल्डर को नीचे करें, जिससे की पुट अपनी जगाँ पर लॉक हो जाएगा। फैन वील को अपनी तरफ खुमबाते हुए नीडल को उचा उठाएं और प्रेसर फुट को नीचे करें। नीडल क्लाम्प स्क्र्यू को धीला करने के लिए घड़ी की दिशा के विपरीत उसे घुमाएं और सुई को क्लाम्प से हटाएं। अब क्लाम्प में नई सुई को इस तरह डालें कि सुई के पीछे का हिस्सा आपसे दूर हो। उसे जितना हो सके उतना ऊपर उठाएं। और क्लाम्प स्क्र्यू को मजबूती से पेचकल की सहायता से कस लें। स्पूल पिन्स धागे को पकड़ कर रखता है और मर्शीन में धागे की एक निरंतर सप्लाई बना कर रखता है। स्पूल पिन को इस्तमाल करने के लिए उसे उपर खीचें और बादनी स्टोरेज के लिए उसे नीचे कर दें। बाविन केस को इस्तमाल करना बहुत ही आसान है। हुप कवर को खोले, हैंड वील को अपनी तरब घुमाती हुई सुई को उपर उठाएं। और लाच को पकड़ते हुए बाविन केस को ले ले। बाविन केस को लगाने के लिए हॉन को हुक्रेस के बीच के खाली स्थान में रखें। हैंड वील को बाहर की तरब खीचें। धागे की रील को स्पूल पिन पर लगाएं। रील से धागे को खीचें। और उसे बाविन बाइंडर थ्रेड गाइड के चारों ओर लपेटें। अब बाहर की तरफ से अंदर की तरफ बाविन की छेद में धागे को डालें। और बॉबिन को बॉबिन बाइंडर स्पिंडल पर रख दें उसे दाई दरफ धके लें अब धागे को खाली जगा से पकड़ें और फुट कंट्रोल को धीमा कर दें जैसे ही धागा बॉबिन होल के पास पहुँचे वैसे ही मशीन को रोख दें बॉबिन को पूरी तरह घुमाने के लिए फुट कंट्रोल को धीमा कर दें अब बॉबिन बाइंडर को बाइं तरफ धके लें और धागे को काट दें हैंड वील को उसकी मूल सिती में वापस ले आए बॉबिन को बॉबिन केस में रखें और ये सुनिश्चित करें कि धागा घड़ी की उल्टी दिशा में खुले अब धागे को टेंचिन स्प्रिंग के नीचे से खीचें और अंत में उसे डिलिवरी आई में डाल दें धागे के कुछ इंज का हिस्सा हैंड वील को अपनी तरफ खुमाते हुए प्रसर फुट को उठाएं और रील को पिन में फसाएं अब धागे को थ्रेट गाइड में लगाएं धागे को नीचे टेंचिन एरिया के तरफ खीचें और चेक स्प्रिंग होल्डर के चारों उर खुमाएं धागे को टेक अप लीवर के बीच से दाईं से बाईं तरफ खीचें और उसे लोवर थ्रेट गाइड के बीच से डालें और फिर बाईं तरफ दी हुए नीडल बार थ्रेट गाइड में डालें नीडल आई में पीछे से आगे की तरफ धागा डालें सुई को उसकी उचितम स्थिती पर ले जाएं नीडल फ्रेडर नॉब को जितना हो सके उतना नीचे घीचें धागी को गाइड के चारों तरब खुमाते हुए खुब के नीचे से ले जाएं थ्रेड लूप को सुई में से ले जाते हुए धागे को नीडल आई में से खीचें प्रेसर फुट को उठाएं और नीडल थ्रेड को हलके हाथों से पकड़ें हैंड वील को धीरे धीरे अपनी तरफ खुमाते रहें जब तक की सुई नीचे न चली जाए और टेक अप लीवर अपनी उच्चितम स्थिती तक न पहुँच जाए हलके से नीडल थ्रेड को खीचें जिससे की बॉविन थ्रेड में एक गोला बन जाए दोनु धागों को 6 इंच तक पीछे खीचें और उन्हें प्रेसर फुट के नीचे रखतें धागे का तनाव सिलाई के सामान कपड़ों के परतें और सिलने के तरीके के हिसाब से तै किया जाता है जद धागे का तनाव बहुत ज़्यादा हो तो उसे कम करने के लिए थ्रेड तेंचन डाल का परिमान कम कर दें इसके विफ्रीद डाल का परिमान बढ़ने से धागे का तनाव बढ़ चाता है एजिस्टिंग स्क्र्यू को बाई तरफ खुमा कर तनाव को कम कर सकते हैं और दाहिनी तरफ घुमा कर तनाव को बढ़ा सकते हैं उशा वंडर स्टिच एक स्पेशल पैटर्न सेलेक्टर डाल के साथ आती है जो आपको दिये गए पैटर्न में से आपकी मनचाही स्टिचिंग स्टाल चुनने में मदद करता है Stitch Length डाल के मदद से आप मन चाही Stitch Length का चुनाव कर सकते हैं जितना बड़ा परिमाण होगा उतनी बड़ी Stitch Length होगी Reverse Stitch बटन के मदद से आप उल्टी से लाइप भी कर सकते हैं यानि जब तक आप उस फटन को दबा कर रखेंगी तब तक मशीन उल्टी से लाइप करती रहेगी होग कवर को खोलें, ड्रॉप लीवर को नीचे की तरफ से खीचें और उसे दाहिनी तरफ ले जाएं सामान्य सिलाई के लिए Feed Dog को उपर होना चाहिए और मशीन के शुरू होने पर वो हमेशा उपर की स्थिती में आ जाएगा Wonder Stitch की मदद से कोई भी अंगिनत स्टिटिंग स्टाल्स बना सकता है तो चलिए तयार हो जाते हैं अपनी उशा Wonder Stitch से सिलाई करने के लिए और अपनी Creativity दिखाने के लिए Pattern Selection डाल को A पर रखें Stitch Length को 1.5 से 4 की बीच में रखें और धागे के तनाव को 2 से 6 की बीच में रखें मशीन को ZIGZAG Foot पर रखें कपड़े को Foot के नीचे रखें और सिलाई शुरू करें Seams को फसाने के लिए Reverse Stitch बटन को दबाएं और कुछ Stitch लगाएं Pattern Selection डाल को A पर रखें Stitch Length को 1.5 से 4 की बीच में रखें और धागे के तनाव को 2 से 6 के बीच में रखें मशीन को ZIGZAG Foot पर रखें कपड़े को Foot के नीचे रखें और सिलाई शुरू करें पापरिक के कोनों पर सिलाई करना रोग दें सुई को नीचे करें और Presser Foot को उठाएं और कपड़े को घड़े की विप्रीत दिशा में 90 तिक री तक घुमाएं Presser Foot को नीचे करें और नई दिशा में सिलाई शुरू करें पैटन सिलेक्शन डाल को सी पर रखें स्टिच लेंट को 0.5 से 4 के वीच में रखें और धागी के तनाव को 2 से 5 के वीच में रखें मशीन को जिगजाग Foot पर रखें खपड़े को Foot के नीचे रखें और सिलाई शुरू करें पैटन सिलेक्शन डाल को A पर रखें स्टिच लेंट को SS पर रखें और धागी के तनाव को 2 से 6 के वीच में रखें मशीन को जिगजाग Foot पर रखें कपड़े को Foot के नीचे रखें और सिलाई शुरू करें Triple Strength Straight Stitch दो स्टिच आगे और एक स्टिच पीछे से सिला चाता है जिससे एक ऐसा सीम बनता है जो आसानी से खोले नहीं पाटन सेलेक्शन डाल को B पर रखें कोई भी स्टिच लेंथ चुने और धागे के तनाव को एक से तीन के वीच में रखें मशीन को जिगजाग Foot और Feed Dog को नीचे करें फाब्रिक को Foot के नीचे रखें और बटन को Placement Mark पर रखें अब पाटन सी चुने ताकि बटन का छेद Foot के स्लॉट के साथ आ जाए कुछ Stitches लगाए और आपका बटन तयार है पाटन सेलेक्शन डाल को BH पर रखें Stitch Length को बटन होल लेंद पर रखें और धागे के तनाव को एक से पांच के बीच में रखें मशीन को Transparent Button Hole Foot पर रखें कपड़े को Foot के नीचे रखें और बटन होल लेंद पर निशान लगाएं पहली निशान तक आगे की तरफ सिलाई करना शुरू करें अब Stitch Selector को Second Step पर रखें और दूसरे निशान तक से लें इसी तरह बटन की दाहिनी और बाई सिलाईयों को बान दें बटन होल की तीसरी और चौथी स्टेप से कपड़े को हटाएं और ओपनिंग से काट दें पैटन सेलेक्शन डाल को ए पर रखें Stitch Length को 1.5 से 4 के बीच में रखें और धागे के तनाव को 3 से 6 के बीच में रखें मशीन को जिपर फुट पर रखें जिपर टेप को कपड़े में पिन करें या टांगें और उसे फुट के नीचे रखें जिपर के किनारे को जिपर टेथ के साथ रखें और कपड़े को जिपर टेथ के साथ सिलें अब कपड़े को पलतें और इसी तरह से फिर से सिलें जिपर को लॉक करने के लिए बार टेक्स लें और आपका जिपर तयार है पैटन सेलेक्शन डाल को जी पर रखें स्टिच लेंद को दो से तीन पर रखें और धागी की तनाव को छे से आठ पर रखें मशीन को बटन होल फुट पर रखें कपड़े के फोल्डिर किनारे को फुट के स्लोट पर रखें और सिलाई शुरू करें सुई कपड़े के किनारे से टक्स बनाते हुए बाहर जाने चाहिए पैटन सेलेक्शन डाल को ई पर रखें स्टिच लेंद को स एस पर रखें और धागे के तनाव को एक से चार के बीच में रखें। मशीन को जिगजाग फुट पर रखें। कपड़े को फुट के नीचे रखें और सिलाई शुरू करें। इसी तरह पैटर्न सिलेक्टर को डी पर रखें और सिलाई शुरू करें। आखिर में पाटर्न सेलेक्टर को एफ पर रखें और सिलाई शुरू करें आप पाएंगे उशा जेनोमी बंडर स्टिट से बने हुए शांदार सिलाई बाटर्न्स रख रखाव की प्रक्रिया शुरू करने से पहले मशीन का पावर स्टिच बंड कर दें या उसे निकाल दें सुई को उसकी उच्चितम स्थिती तक उठाएं और हुप कवर को खोलें अब बॉबिन के इसके हिंज लाच को खोलें और उसे बाहर निकाल लें हुप रेस रिंग फोल्डर को खोलें और उसमें से हुप रेस रिंग निकाल लें अब हुप को निकाल लें हुप रेस को ब्रश और एक कोमल सूती कपड़े की साहयता से साफ करें हुक रेस यूनिट को दुबारा लगाने के लिए सेंटर पिन की सहायता से हुक को लगाएं और उसे साधानी पूर्वक हुक रेस की अंदर लगा दें उसमें शिटल रेस रिंग को जोडें होल्डर्स को पीछे की स्थिती में खुमाते हुए हुक रेस रिंग को लॉक कर दें और बॉबिन केस को उसमें इंसर्ट करें प्रेसर फुट और नीडल को हटाएं नीडल प्लेट सेट स्क्रूँ और नीडल प्लेट को भी हटाएं पीट डॉक टीद पर जमी धूल और कपडों की कतरन को ब्रश की सहायता से साफ करें और नीडल प्रेट को दुबारा लगाएं सिलाई के लिए light paste प्रेट के पीछे दे हुई है बल बदलते वक्त अपनी उंगलियों का ध्यान ज़रूर रखें क्योंकि वो गर्म हो सकता है बल भटाने के लिए उसे पुष करें और बाईं तरफ मोर दें ठीक उसी तरह बल बदलने के लिए उसे पुष करें और दाईं तरफ मोर दें बाधा रहित कारे के लिए मशीन के पार्ट्स जैसे face plate, hook cover, hook race ring और hook में कम से कम साल में एक बार तेल ज़रूर डालें ध्यान रहीं कि मशीन में सारा तेल हटा दें क्योंकि इससे आपके कपड़ों पर दाग भी लग सकता है